Hi friends, welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो जिसके बारे में सभी बहुत कुछ जानते हैं और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो बहुत कम जानते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पूजा घर आपको किस दिशा में रखना चाहिए, उसे कैसा रखना चाहिए, आप किस तरह का उसमें कलर लगा सकते हैं, ये सब चीज़ें। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे और यही मैं आपको बताऊंगी। तो हमारे हिंदू धर्म, हिंदू संस्कृति में हम सबसे ज़्यादा महत्व हमारे धर्म को देते हैं, हमारी पूजा को देते हैं, हमारे भगवान को देते हैं और इसे साफ स्वच्छ रखना भी हम अच्छी तरह से जानते हैं। लेकिन अब मैं ऐसी कुछ बातें बताऊंगी जो शायद कभी आपने नहीं पढ़ी होगी, कभी पढ़ी भी होगी और आप जानते भी होंगे। लेकिन फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि पूजा घर आपको किस दिशा में रखना चाहिए। तो पूजा घर रखने की सबसे अच्छी दिशा है उत्तर और पूर्व, और आपको पश्चिम और दक्षिण दिशा में पूजा घर बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए क्योंकि इससे वास्तु दोष उत्पन्न होते हैं। साथ ही में मैं बात करूं कि पूजा घर के आसपास आपको शौचालय बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और ना ही पूजा घर के ऊपर की ओर होना चाहिए, ना सामने की तरफ होना चाहिए। पूजा घर से बिल्कुल हटके शौचालय आपको रखना चाहिए। और अगर आपके मंदिर में एक ही भगवान की एक से ज़्यादा प्रतिमाएं या मूर्तियां हैं तो आपको वो ज़रूर ज़रूर हटा देनी चाहिए क्योंकि इससे भी वास्तु दोष की निर्मित होती है। तो अगर आपके घर में दो एक ही मूर एक ही भगवान की दो मूर्तियां हैं तो आप उसे ज़रूर हटा दीजिएगा। और बात करते हैं कि एक घर में हमें एक ही मंदिर चाहिए। जैसे हमारा एक ही घर है, एक परिवार, एक ही आ, सब साथ भी रहते हैं तो भी एक ही घर में एक ही मंदिर होना चाहिए, दो मंदिर नहीं होने चाहिए। साथ ही में पूजा घर जो है वो सीढ़ियों के नीचे बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, या फिर किसी तहखाने की जगह, या फिर जहाँ हम ऊपर रहते हैं और नीचे कोई तहखाने वाला कोई घर है तो उसमें बिल्कुल भी आप मंदिर नहीं बना सकते। यहाँ पर भी आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स, सबसे ज़रूरी बात कि घर में लेडीज़ होती है, हर घर में लेडीज़ होती है। अगर आपके घर में भी लेडीज़ प्रॉब्लमेटिक रहती है उन चार दिनों में, जो चार दिन हमारे प्रॉब्लम्स के रहते हैं, तो उस वक्त आपको भगवान को बिल्कुल ढक कर रखना चाहिए। तो आप चाहे तो आप किसी आ, आ, कपड़े से उसे ढक लीजिए या फिर ओढ़नी से ढक लीजिए या फिर आप आ, मंदिर को जो है वो पर्दा लगा लीजिए। तो इस जो ये चार पाँच दिन होते हैं इसको आपको भगवान को ढक कर ही रखना चाहिए। साथ ही मैं बा, मैं बात करूं कि मंदिर को हमें कौन सा कलर चाहिए, तो आप मंदिर में पीला कलर, बिल्कुल हल्का पीला और नारंगी कलर जो ऑरेंज कलर होता है, इसको हल्का बिल्कुल आप मंदिर को लगा सकते हैं। ज़्यादा ब्राइट कलर्स मंदिर में नहीं लगाने चाहिए। साथ ही में आपके मंदिर में लाइट्स होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितनी आपके मंदिर में लाइट्स होती है उतनी ही आपके घर में लाइट्स होती है, आपका घर भी चमकता है। अगर आप भगवान को अंधेरे में रखोगे तो ऑब्वियसली आपको प्रॉब्लम फेस करनी ही पड़ेगी। साथ ही में फ्रेंड्स आपको ये भी बता दूं कि जब भी आप सोते हैं तो मंदिर के पास पैर करके बिल्कुल भी नहीं सोना चाहिए। अगला अगला टॉपिक की बात करते हैं तो आपके मंदिर में कोई भी अगर खंडित मूर्ति है तो आप उसे जल्द से जल्द हटा दीजिए, क्योंकि कोई भी खंडित मूर्ति आपके घर को वास्तु दोष लगा सकती है। तो अगर आपकी कोई भी खंडित मूर्ति है तो उसे हटा दीजिए। हटाने का मतलब ये है कि आप उसे किसी भी प्रवाह में, बहते पानी में आप उसको प्रवाहित कर सकते हैं, कहीं भी फेंकना नहीं है। तो फ्रेंड्स आप मंदिर में एक और बात मैं आपको बता दूं कि आप अगर कलश रखते हैं जल का भरा हुआ तो उसको आपको तांबे का रखना है। तांबे का कोई भी कलश आप उसको भर के अपने आ, मंदिर में रख सकते हैं। और साथ ही में आप सबसे एक ख़ास उपाय मैं आपको बताऊं तो आप मंदिर में आ, एक कछुआ ज़रूर रखें। एक प्लेट ले लीजिए ले लीजिए, उसमें आप पानी भर लीजिए और ये कछुआ आप अपने मंदिर में ज़रूर रखिएगा और आपको इसका फल ज़रूर मिलेगा। सो friends ये एपिसोड कैसा लगा आपको आप ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे एपिसोड्स, मेरे वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सो, मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में। Thank you so much, thank you.